जैश्री राद है, पुजेश्री सद्गूर्दे भगवान के चरणों में प्रणाम कल्यान पत्रिका से भगवन नाम की चमतकारी महिमा भगवन नाम लेना जब से शुरू किया, समझना चाहिए कि तभी से जीवन की असली शुरुवात है भगवन नाम में ऐसी अलोकिक शक्ती है, कि वहे छण भर में महान से महान गंदगी को धोकर परम निर्मल एवं शुद्ध कर डालती है नाम लेने वाले का भला होने में किंचित भी संदेह नहीं है नाम और नामी दो वस्तु नहीं है भगवन नाम सभी पापों को धो देगा, विशुद्ध कर देगा भगवान से मिलने की आतूरता पैदा कर देगा भगवन नाम जीप पर आते ही ऐसा सोचना चाहिए कि भगवान के साथ हमारा इस पर्ष हो रहा है भगवन नाम के समान विशुद करने वाली अन्य कोई वस्तू नहीं है जहां भगवन नाम का जोर जोर से कीर्टन होता है वहां का सारा वायू मंडल महान पवित्र हो जाता है भगवान के नाम का जब सुभे आँख खुलते ही शुरू कर दे और रात्री को जब तक जगता रहे तब तक चलता रहे भगवन नाम का उचारण करते समय महान से महान रसका अन्भव करें और ऐसी भावना करें कि मेरे शरीर में जो साड़े तीन करोड रोम है उन सबसे भगवन नाम का ही उचारण हो रहा है जीब से भगवान का नाम लेते समय कान से उसे ठीक ठीक सुने तो वह ध्यान सहित नाम जप हो गया इस कल्यूग में और साधन भले ही कठिन हो पर जीब से नाम लेने में कोई कठिनाई नहीं है नाम जबते जाओ और भव सागर से तरते जाओ गोस्वामी जी ने कहा है गाई राम गुनगन विमल भवतर बिनेही प्रियास भगवन नाम को जिसने अपना लिया भगवान उसके अनायास ही अपने बन जाते हैं भगवन नाम भगवान के चर्णों में भक्ती लगा देगा मेरी समझ में सबसे सरल साधन है नाम का अभ्यास मुख से निरंतर भगवान के नाम का उचार्ण होता रहे हाथों से काम अभ्यास होने पर ऐसा होना खुब संभव है बस मुख नाम की ओट लई है विश्वास होगा तो इस नाम उचार्ण मात्र से ही कल्यान हो जाएगा भगवान के नाम में प्रीती नहीं होती कितने ही लोग ऐसा बोलते हैं कि राम राम बोलने से क्या होता है मन शुद्ध होना चाहिए अरे शब्द में शक्ती है कोई गाली दे तो दुख होता है, क्यों दुख होता है खराब शब्द का असर मन के उपर होता है शब्द में दिव्य शक्ति है प्रेम से भगवान का नाम जब करो आपका कल्यान होगा मैं केवल एक संदेश लेकर आया हूँ और वह है श्री भगवन नाम शास्त्रों का कथन है, मेरा अनुभव है महापुर्शों का उपदेश है अनेकों बड़े-बड़े महत्माओं का अनुभव है भगवान की दिव्य वानी है और मेरा विश्वास है कि इस गोर कलिकाल में नाम के सिवाए इस घोर कलिकाल में नाम के सिवाई और कोई सहारा नहीं है और कोई सहारा नहीं है एक बार स्वामी जी से किसी ने प्रश्न किया कि स्वामी जी नाम जब से भाग्य या प्रारब्ध पलट सकता है तो स्वामी जी उत्तर देते हैं हाँ भग्वन नाम के जब से कीर्टन से प्रारब्ध बदल जाता है नया प्रारब्ध बन जाता है जो वस्तुन न मिलने वाली हो वह मिल जाती है जो असंभव है वह संभव हो जाता है ऐसा संतों का महापुर्शों का अनभव है जिसने कर्मों के फल का विधान किया है कोई उसको पुकारे उसका नाम ले तो नाम लेने वाले का प्रारब्ध बदलने में आश्चर रही क्या है ये जो लोग भीक मांगते फिरते हैं जिनको पेट भर खाने को भी नहीं मिलता अगर वे सच्चे हिड़े से नाम जप में लग जाएं तो उनके पास रोटियों का कपड़ों का धेर लग जाएगा उनको किसी चीज की कमी नहीं रहेगी परन्तु नाम जप को प्रारब्ध बदलने में पापों को काटने में नहीं लगाना चाहिए जैसे अमुल्य रत्न के बदले में कोईला खरीदना बुद्धी मानी नहीं है ऐसे ही अमुल्य भगवन नाम तो तुछ कामना पूर्ती में लगाना बुद्धी मानी नहीं है नाम से अधिक दयालू नामी से अधिक दयालू भगवान का नाम है नाम का आश्रे लेते ही नामी प्रकट हो जाते हैं नाम का अर्थ है नमयति इती नाम है अर्थात नाम उच्चारन करने वाले के निकट नामी को उतर आना पड़ता है देखिए जिस नाम को भकवान शंकर जबते हैं सनकादिक जबते हैं नारद मुनी जबते हैं बड़े बड़े रिशी जबते हैं वहे नाम हमारे को मिल गया यह तो हमारा भाग्य खुल गया कल्यान चाहते हो तो निरंतर नाम जब करो प्रार्थना करो की ही नात मैं आपको भूलू नहीं नाम जब में ऐसी शक्ति है कि जग्यासा भी जागरत हो जाएगी और उसकी पूर्ती भी हो जाएगी पर रात दिन लगातार नाम जब करो निरंतर नाम जब करो किसी का जी नहीं दुखाना सत्ते बूलना नाम जब करना और भगवान के शरण होना ये चार वरत आप धारण कर ले उठते बैठते भगवन नाम लेने से संसार के सारे दुख छूट जाते हैं इस लाब को कोई न छोड़े इस से भगवान के चरण मिलते हैं नाम से बढ़कर कोई भी साधन नहीं तुम जो चाहे करो पर भगवान का नाम लेते रहो नाम लेने में भूलना हो यही मेरा सबसे पुकार पुकार कर कहना है मन में यह विश्वास होना चाहिए कि नाम भगवान ही है भगवान जब हमारी जीप पर आगए तो भगवान के सारे दिव्य गुण हमारे अंदर आगए नाम मुख में आते ही अपने को परम पवित्र माने जैश्री राधे जैश्री राधे पुजेश्री सद्गुर्दे भगवान के चरणों में प्रणा